नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, दुनिया भर में कई लोगों को अधकपारी यानी माइग्रेन के दौरे पड़ते हैं। ये सिर में रह रह के होने वाला दर्द है जो सिर के एक तरफ ही होता है। इसके साथ ही रोशनी और आवाज़ के प्रति संवेदनशीलता, उल्टी और मतली भी होती है। इस बात का ध्यान रखें कि सिर दर्द लगातार ना होने लगे, आपको स्वास्थ्य जुड़ी समस्याओं का सामना ना करना पड़े। आरामदायक मालिश आपको माइग्रेन का इलाज करने में सहायता कर सकता है। शोधों से पता चल रहा है कि जिन लोगों ने मालिश का सहारा लिया, उन्हें मालिश ना करवाने वाले लोगों की तुलना में माइग्रेन की समस्या काफ़ी कम पेश आई और नींद भी अच्छी आई। मालिश करने से तनाव की स्थिति से निपटने में भी सहायता मिलती है। अगर आपको माइग्रेन का दर्द बार बार सता रहा है तो इसके कारणों की जांच करते हुए अपने द्वारा पीने के पानी के इस्तेमाल पर भी ध्यान दें। कई बार कम पानी पीना भी माइग्रेन अटैक का कारण होता है। अधिक से अधिक मात्रा में पानी पिएं। इसके अलावा फलों का जूस आदि इसका भी दर्द के दौरान लिया जाना बेहतर होता है। लेवेंडर oil की खुशबू ना सिर्फ काफ़ी अच्छी होती है, बल्कि इसके प्रयोग से माइग्रेन का दर्द भी काफ़ी आसानी से दूर हो जाता है। आप या तो लेवेंडर के तेल का सेवन कर सकते हैं या फिर इसे सूंघ सकते हैं। दो से चार बूंदे लेवेंडर के तेल को दो से चार कप पानी में उबलते हुए पानी में मिश्रित करें, फिर इसे सूंघें। इससे आपको सिर के माइग्रेन के दर्द से राहत प्राप्त होती है। अगर आपको इसका प्रयोग करने के लिए इसे अन्य तेलों की तरह पानी के साथ मिश्रित करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। दोस्तों, माइग्रेन के दर्द में अन्य उपचारों की तरह ही के विपरीत एक्यूपंक्चर का प्रभाव दवाइयों के जैसा ही होता है, लेकिन जब आप एक्यूपंक्चर का प्रयोग माइग्रेन का दर्द दूर करने के लिए करते हैं तो इसके लंबे समय तक चलने वाले साइड इफ़ेक्ट्स का सामना आपको नहीं करना पड़ता। हालांकि लोगों का मानना है कि एक्यूपंक्चर सिर्फ प्लेसिबो इफेक्ट की वजह से काम करता है, पर यह भी फिर भी आपको काफ़ी राहत प्रदान करता है। सेब के सिरके में कई स्वास्थ्य से जुड़े गुण होते हैं, जैसे शरीर से अशुद्धियों को दूर करना, उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करना, रक्त के sugar यानी ब्लड sugar को नियंत्रित करना, वजन घटाने में मदद करना, हड्डियों के दर्द को कम करना और kabz से मुक्ति दिलाना, बल्कि माइग्रेन के दर्द को भी दूर करने में सहायता करता है। एक चम्मच सेब के सिरके को एक गिलास पानी में मिक्स करें, इसमें एक चम्मच शहद के साथ इसको मिलाएं और इसका सेवन रोज़ करने से आपको माइग्रेन के दर्द से मुक्ति मिलती है। अगर आप माइग्रेन के दर्द होने के समय सेब का सेवन कर लें तो इससे आपको माइग्रेन के दर्द से तुरंत छुटकारा प्राप्त हो जाता है। एक हरे सेब को सूंघने जैसी आसान प्रक्रिया का पालन करने से भी माइग्रेन का दर्द कम होता है। इसकी गंभीरता से भी काफ़ी कमी आती है। माइग्रेन का दर्द का प्रभाव एक कप कॉफ़ी पीने से भी कम हो जाता है। कॉफ़ी में मौजूद कैफीन न सिर्फ माइग्रेन के कारकों को रोकता है, बल्कि इसे पैदा करने वाली रक्त की धमनियों को भी संकुचित करता है। अपनी कॉफ़ी में थोड़ा सा नींबू का रस मिश्रित करके इसको आप अगर लेते हैं तो इसका प्रभाव और बढ़ जाता है।
कई बार माइग्रेन का दर्द जलन की वजह से होता है। जब आप ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन करते हैं जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड की मात्रा होती है तो माइग्रेन के दर्द को कम किया जा सकता है। आप अलसी के बीज या तेल का प्रयोग माइग्रेन के दर्द को कम करने के लिए कर सकते हैं। मछली के तेल का सेवन करने से माइग्रेन का दर्द कम होता है। न सिर्फ मछली का तेल खून का थक्का जमने से रोकता है और जलन दूर करता है, बल्कि रक्तचाप को भी नियंत्रित करके दिल की धड़कनों को भी सुचारू रूप से चलाता है। ऐसा करने से माइग्रेन के दर्द को निवारण होता है। तो दोस्तों, ये था आज की जानकारी माइग्रेन यानी सिर दर्द के नुस्खों के बारे में। आप इनकी सहायता से माइग्रेन के दर्द छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपको एक मन में कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए और इस वीडियो को शेयर भी कीजिए उन लोगों को जिनको इसकी ज़रूरत है, ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।